हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये ट्वेंटी थर्ड मई से लेकर ट्वेंटी नाइन्थ मई तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रेडिक्शंस हैं। और सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। देखिए, आपका एक एक लाइक, एक एक सब्सक्रिप्शन, एक एक शेयर हमारे लिए बहुत मायने रखता है। इनफैक्ट यही एक मोटिवेशन भी होती है नेक्स्ट वीडियो को बनाने के लिए। तो अगर आपको वीडियोस पसंद आते हैं तो प्लीज़ आप खुल के लाइक करें, खुल के शेयर करें, खुल के सब्सक्राइब करें। इसी के साथ साथ अगर आप डेली Tarot reading में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियाँ होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपने वीडियोस को, सॉरी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। लियोज, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं three of cups reverse and turning in. और ये कार्ड्स कहते हैं कि इस वीक अगेन स्पेसिफिकली अपने प्रोफेशनल फ्रंट में बहुत एक्टिवली चीज़ों में आप अपने आप को इन्वॉल्व नहीं कर रहे हैं, पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं। कहीं किसी लेवल पे किसी तरीके से आप लोगों से, सिचुएशन से विड्रॉ करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं। और देखिए, ये जनरल रीडिंग होती है तो सबके लिए थोड़ा-थोड़ा डिफर कर सकता है। कुछ लियोज के लिए हो सकता है कि कोई सेलिब्रेशन, कोई गेट टुगेदर आपके प्रोफेशनल फ्रंट में है जिसको आप अटेंड कर रहे हैं लेकिन लोगों से आप कनेक्ट नहीं कर पा रहे हैं, या फिर लोगों के अपने आसपास होते हुए भी एक अकेलापन आप महसूस कर रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि इसी इवेंट पे जाने के लिए, इसी सेलिब्रेशन को अटेंड करने के लिए आप मना कर रहे हैं, या फिर मैं कहूँगी कि आप अटेंड नहीं कर रहे हैं। और देखिए, कुछ लोगों के लिए ये भी हो सकता है कि आप अपने प्रोफेशनल फ्रंट से थोड़ा सा ब्रेक लेना चाह रहे हैं और कहीं अपने फ्रेंड्स, अपने लव्ड वंस, अपने क्लोज वंस के साथ वेकेशन पे जा रहे हैं, या फिर देखिए उनके साथ फन, मज़ा, मस्ती आप वैसे ही कर रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं five of cups and stress. तो देखिए, बहुत ही क्लियरली स्ट्रेस का कार्ड <clears throat> किसी तरीके की परेशानी, किसी तरीके की टेंशन की बात करता है।
तो देखिए सबसे पहले लियोज़ मैं अपनी खुद की बनाई हुई डेफिनेशन स्ट्रेस की आपके साथ शेयर कर देती हूँ। देखिए मुझे ऐसा लगता है कि जिन भी चीज़ों को हम कंट्रोल नहीं कर सकते हैं, चेंज नहीं कर सकते हैं, जब उनको हम चेंज करना चाहते हैं, कंट्रोल करना चाहते हैं, तभी एक स्ट्रेस, एक परेशानी हम महसूस करते हैं। और यहाँ पे देखिए सबके लिए डिफरेंट चीज़ें हो सकती हैं। कुछ के लिए देखिए पास्ट का कोई इशू हो सकता है, मसला हो सकता है जिसके ऊपर आप बहुत फोकस कर रहे हैं, और देखिए पास्ट को जितना भी हम चाहें हम चेंज नहीं कर सकते हैं, और जब उसके ऊपर हम फोकस करते हैं तो हम परेशान होते हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि करंट कोई सिचुएशन है जिसको आप चेंज अगेन करना चाह रहे हैं और कहीं उसको चेंज करना पॉसिबल नहीं है। और अगर देखिए ऐसा आप किसी भी सिचुएशन में पाएँ लियोज़, तो इसको चेक करके करेक्ट करें। फिर से देखिए जिन चीज़ों को आप चेंज नहीं कर सकते हैं, कंट्रोल नहीं कर सकते हैं, जितनी जल्दी आप उनको let go करते हैं, जितनी जल्दी आप उनके लिए एक एक्सेप्टेंस लेकर आते हैं, उतनी ही जल्दी एक सुकून, एक पीस आप अपनी लाइफ में लेकर आते हैं। तो आप इस चीज़ का ख्याल रखें। और देखिए यहाँ पे फाइव ऑफ कप्स का भी कार्ड कहता है कि जो भी चीज़ें ठीक आपकी लाइफ में नहीं चल रही हैं, आप उन पे ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। यहाँ पे देखिए फिर से सबके लिए थोड़ा-थोड़ा डिफ़र कर सकता है। कुछ के लिए कोई गलती पीछे हो सकता है लियोज़ आपसे हुई, या फिर अभी किसी भी तरीके का नुकसान हो रहा है, किसी भी तरीके से चीज़ें आपके हिसाब से नहीं चल रही हैं, आप उन पे बहुत ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। और देखिए इस कार्ड को अगर आप देख पा रहे हो तो तीन कप ज़रूर इस कार्ड में गिरे हुए हैं, लेकिन दो कप खड़े हुए हैं। और इस कार्ड का मैसेज भी यही होता है, ऑल is not lost, यानी कि आपकी लाइफ में और बहुत सारी अच्छी चीज़ें हैं जो ठीक चल रही हैं, जो बढ़िया चल रही हैं। तो देखिए थोड़ा सा भी अपना फोकस आप शिफ्ट करेंगे उन चीज़ों पे जो अच्छी चल रही हैं, जो बेहतर हैं, और उन चीज़ों से आप अगेन अपना फोकस हटाएंगे जो ठीक नहीं चल रही हैं, तो बहुत ज़बरदस्त एक शिफ्ट अपनी एनर्जीज़ में आप महसूस करेंगे। और देखिए अच्छी एनर्जीज़ में आप वाइब्रेट करेंगे और फिर अच्छा ही यूनिवर्स से आप अट्रैक्ट भी करेंगे। तो देखिए इन्हीं चीज़ों का ख्याल इस वीक स्पेसिफिकली अगर आप अपने पर्सनल फ्रंट में रख लेंगे तो पर्सनल फ्रंट की एनर्जीज़ को आप एकदम से बदल देंगे, यानी कि आप बहुत अच्छा कर देंगे। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए मिराकल्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है expect the wondrous to emerge. तो देखिए यहाँ पे मैं लियोज आपको यही कहूँगी कि मिराकल्स या फिर मैजिक उन्हीं के ही साथ होता है जो मिराकल्स और मैजिक में विश्वास रखते हैं। होता तो सबके साथ है। तो इस वीक देखिए ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। अगर आप विश्वास रखेंगे तो ज़रूर कोई मिराकुलस चीज़ होने के चांसेस हैं, यानी कि किसी चीज़ को आपने एक्सपेक्ट नहीं किया था, आपको उम्मीद नहीं थी, वो कुछ लोगों के लिए छोटी हो सकती है, कुछ लोगों के लिए बड़ी हो सकती है। कहीं इस वीक फिर से मैं कहूँगी होने के चांसेस हैं। और देखिए पर्सनल फ्रंट के लिए तो मैंने आपको स्पेसिफिकली कहा है कि आप एक नेगेटिव फ्रेम ऑफ माइंड में दिख रहे हैं। और देखिए जब हम एक नेगेटिव फ्रेम ऑफ माइंड में होते हैं तो मिराकल्स नहीं होते हैं, क्योंकि कहीं हम अच्छी एनर्जीज में वाइब्रेट नहीं कर रहे होते हैं। तो मिराकल्स के होने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम अच्छी एनर्जीज में वाइब्रेट करें। तो देखिए इन्हीं चीज़ों का अगेन आप ख्याल रखेंगे तो कोई ऐसी चीज़ भी आप इस वीक अपनी लाइफ में अट्रैक्ट कर सकते हैं जिसकी आपको उम्मीद नहीं थी, या फिर जो आपको लग रहा था कि इम्पॉसिबल है, ये तो हो ही नहीं सकती है। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए एरीज साइन का कार्ड है और इसके हिसाब से रेड कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकता है। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था लियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। चलिए वर्गोस आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं page of cups and rebirth. और ये कार्ड्स कहते हैं कि इस वीक जहां एक तरफ अपने प्रोफेशनल फ्रंट में किसी चीज़ को लेकर छोटी-मोटी खुशी, छोटी-मोटी हैप्पीनेस, छोटी-मोटी सेटिस्फेक्शन आप महसूस कर रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ आप ओवर इमोशनल, ओवर सेंटिमेंटल भी होते हुए दिख रहे हैं। और अगर ऐसा आप पाएँ वर्गोस तो ज़रूर इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें, क्योंकि देखिए प्रोफेशनल फ्रंट में जब हम ओवर इमोशनल होते हैं तो उस टाइम तो हम नहीं देख पाते हैं, लेकिन कहीं हम अपना प्रोफेशनल एटीट्यूड खोते हैं और फिर आगे चल के इन्हीं चीज़ों की वजह से प्रॉब्लम्स होती हैं। और देखिए कहीं इमेच्योर तरीके से भी या तो आप या फिर आपके वर्क फ्रंट में कोई इंसान है वो चीज़ों को डील कर रहे हैं, एक चाइल्डिश सा बिहेवियर रह सकता है। तो देखिए सामने वाले को तो आप बियॉन्ड द पॉइंट नहीं कंट्रोल कर सकते हैं, लेकिन अगर खुद की इमेच्योर एनर्जीज आप पाएँ वर्गोस तो इसको भी ज़रूर चेक करके करेक्ट करें। कोई बड़ा डिसीजन, कोई बड़ी चॉइस अगर आपको इस वीक लेनी है तो किसी एक्सपीरियंशियल इंसान से ज़रूर आप बात कर लें। किसी फ़ोन कॉल, न्यूज़, मैसेज का अगर आप वेट कर रहे हैं तो इस वीक मिल सकता है। और कहीं ये message, phone call, email, news again एक हैप्पीनेस, एक जॉय किसी लेवल पे लाता हुआ दिख रहा है। एंड इन द प्रोसेस या फिर अदरवाइज भी हो सकता है कि किसी चीज़ को मन ही मन आप एंड करके नए सिरे से भी शुरू करना चाह रहे हैं। और देखिए, ये भी हो सकता है कि इसी नई बिगनिंग के लिए छोटे-छोटे एफर्ट्स आप कर रहे हैं जिनके कहीं इस वीक आपको पॉजिटिव रिजल्ट्स मिल रहे हैं, पॉजिटिव आउटकम मिल रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं nine of swords and sorrow. तो देखिए, दोनों ही सिमिलर से कार्ड्स हैं डिफरेंट डेक से, और दोनों ही कार्ड्स कहीं लो एनर्जी लेवल्स की बात करते हैं, कहीं एक परेशानी बहुत ज़्यादा किसी चीज़ को लेकर महसूस करने की बात करते हैं। और देखिए, यहाँ पर मैं आपको यही कहूँगी वर्गोज़ कि जब भी, भी हम ऐसी एनर्जीज़ में बहुत टाइम तक रहते हैं तो ये एनर्जीज़ भी ऑटोमेटिक हो जाती हैं। फिर कोई अच्छी चीज़ आती है, हम ना तो उसको देख पाते हैं ना रिकग्नाइज़ कर पाते हैं, और यही हमारा एक you know attitude, behaviour हर चीज़ के लिए रह जाता है। और देखिए, फिर इन द प्रोसेस अगेन हम कभी भी खुश नहीं रह पाते हैं, या फिर से मैं कहूँगी हमारी आदत ही बन जाती है। तो ऐसा आप भी पाएँ कि आप बहुत एक लो एनर्जीज़ में हैं या फिर एक उदासी सी महसूस कर रहे हैं, तो उसको ज़रूर आप चेक करके करेक्ट करें। कुछ तो इस वीक आप ज़रूर करें जिससे एक फ़न, मज़ा, मस्ती आप अपनी लाइफ में ऐड करें। और देखिए, ये कार्ड्स कहते भी हैं कि जो भी इशू है, जो भी मसला है, कहीं देखिए एक्सटर्नल लेवल पे होगा, लेकिन आप उसको बहुत ज़्यादा महसूस कर रहे हैं या फिर एक नेगेटिव थॉट प्रोसेस रह रहा है, इसलिए आप ज़्यादा परेशान हो रहे हैं, इसके बजाय कि एक्सटर्नली कोई चीज़ हो रही है। और देखिए, जब हमारे ही माइंड में, हमारे ही अंदर कोई चीज़ क्रिएट हो रही है तो उसको हम ही वर्गोस ठीक कर सकते हैं। और ऐसे में देखिए, एक दो चीज़ें और जिनका ख्याल आपको रखने की ज़रूरत है वो है पॉजिटिव सेल्फ टॉक आपने करनी है, अपने थॉट्स को आपने ऑब्जर्व करना है। जैसे ही एक भी नेगेटिव थॉट आपके माइंड में आता है, आपने तुरंत उसको पॉजिटिव थॉट के साथ रिप्लेस करना है। आपने तुरंत you know positive self talk अपने आप से करनी है, क्योंकि देखिए ये जो थॉट्स होते हैं यही बीज के समान होते हैं, और जो बीज हम बोते हैं वही पौधा भी निकलता है। फॉर एग्जाम्पल, हम करेले का बीज बोएंगे तो हमें सेब संतरा नहीं मिलेगा, हमें करेले का ही पेड़ मिलेगा। इसी तरीके से देखिए, जब बहुत नेगेटिव थॉट्स चल रहे होते हैं तो हम कभी भी खुश रह ही नहीं सकते हैं। तो इस चीज़ की भी चेकिंग इस वीक आप ज़रूर करें। और देखिए, इसको अगर आप चेक करके करेक्ट कर लेंगे तो पर्सनल फ्रंट की एनर्जीज़ को भी आप काफ़ी बेहतर कर पाएंगे। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए वॉयेज ऑफ द हार्ट का कार्ड है, और ये कार्ड कहता है love flows through you to you. तो देखिए, खुद को लव करना है, खुद को प्रायोरिटाइज करना है, और कहीं देखिए ये लव भी तभी फ्लो करेगा जब आपके चक्रास खुले होंगे, जब आपके इंटरनल चैनल्स खुले होंगे, क्योंकि जब हम बहुत ज़्यादा अगेन नेगेटिव एनर्जीज़ में रहते हैं तो ये जो चैनल्स होते हैं, चक्रास होते हैं, ये ब्लॉक हो जाते हैं और उसके बाद एक परेशानी होती है और वही परेशानी बढ़ती भी रहती है। तो देखिए, खुद को लव करें और जब आप खुद को लव कर पाएंगे तो एक लविंग एनर्जीज़ आपसे फ्लो करेंगी और जो बाकी के लोग आपके आसपास हैं वो भी ये लव महसूस करेंगे और कहीं वो भी आपकी तरफ पॉजिटिवली अट्रैक्ट होंगे, कहीं फिर उनकी तरफ से भी आपको लव मिलेगा। तो इस चीज़ का ख्याल आप रखें, या मैं कह सकती हूँ कि ये आप लोगों के लिए इस वीक के लिए गाइडेंस है। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए सन प्लैनेट का कार्ड है एंड इसके हिसाब से येलो कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकता है एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा संडे। तो ये था वर्गोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए लिब्राज आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं seven of swords reverse and patience. और ये कार्ड्स कहते हैं कि इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में एक एस्केपिज्म वाली एनर्जीज रह सकती हैं। कभी-कभी होता है ना कि हम लोगों को, सिचुएशंस को अपफ्रंट होके नहीं डील करना चाहते हैं। और देखिए इसके लिए सबके लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आपको ऐसे लग रहा है कि भाई कौन किसी का सही मायने में साथ देता है, कौन किसी को रियल या फिर ट्रू एडवाइस देता है, सब अपने बारे में ही सोचते हैं तो कोई फ़ायदा नहीं है। कुछ के लिए हो सकता है कि आप लोगों पे ट्रस्ट नहीं कर पा रहे हैं, आपको उनकी इंटेंशंस, उनके मोटिव्स पे डाउट है। और देखिए ऐसा अगर आपको लग रहा है तो ये कार्ड कहता है कि ये एक पॉसिबिलिटी हो सकती है। तो यहाँ पे देखिए कार्ड्स की तरफ से आपको यही एडवाइस होगी कि इस वीक आप ब्लाइंड ट्रस्ट किसी पे भी ना करें, आप थोड़ा सा you know अच्छे से चीज़ों को समझें तभी उनको डील करें या फिर तभी आप एक्शन इनिशिएटिव्स लें। और देखिए कुछ लोगों के लिए ये भी हो सकता है कि किसी चीज़ को, किसी जगह को, किसी इंसान को टेम्परेली या परमानेंट आप चुपचाप छोड़ के आगे बढ़ना चाह रहे हैं, लेकिन ऐसा आप नहीं कर पा रहे हैं। और देखिए ये कार्ड कहीं चीटिंग वाली एनर्जीज़ की भी बात करता है, तो यहाँ पे कुछ लोगों के लिए लिटरली किसी लेवल पे चीटिंग रह सकती है और कुछ लोगों के लिए सिंपली देखिए जैसे कि मैंने आपको बताया कि जो भी लोग आपके आसपास हैं उनके इंटेंशंस, उनके मोटिव्स आपको लग रहा है कि ठीक नहीं हैं। और कुछ लिब्रास के लिए हो सकता है कि आपके भी लिब्रास कहीं इंटेंशंस, मोटिव्स जो भी आप कर रहे हैं उतने ठीक नहीं हैं।
देखिए यहाँ पे मैं आपको यही कहूँगी कि अगर ऐसा आप भी लिब्रास पाएँ तो थोड़ा सा पॉज करके अपनी चेकिंग करें, क्योंकि देखिए हम इस मटेरियलिस्टिक वर्ल्ड में रहते हैं जहाँ पे हरदम ही एकदम से सादेपन से, एकदम से सिंप्लिसिटी से हम चीज़ों को नहीं कर पाते हैं। मैंने एक स्टोरी भी पढ़ी थी कि एक बारी भगवान नीचे आते हैं और वो भी हार मान लेते हैं, उनको भी लगता है कि भाई बिल्कुल सादगी से चीज़ों को नहीं डील करा जा सकता है, थोड़ा सा स्मार्ट तो बनना ही पड़ता है। तो देखिए अगर ऐसी आपकी इंटेंशंस हैं तो कोई बात नहीं, लेकिन अगर आपको लगे कि इस you know smartness में आपके इंटेंशंस, आपके मोटिव्स किसी के लिए ठीक नहीं हैं, तो उसको ज़रूर आप चेक करके करेक्ट करें। क्योंकि देखिए जब ऐसी एनर्जीज़ में हम होते हैं तो एक टेम्प्रेरी गेन हमें मिलता है, टेम्प्रेरी सेटिस्फेक्शन हमें मिलती है, लेकिन आगे जाके हम परेशान होते हैं। क्योंकि देखिए नेगेटिव इमोशन, नेगेटिव इंटेंशन का कभी भी पॉजिटिव रिजल्ट नहीं मिलता है। तो इस चीज़ की चेकिंग आप इस वीक ज़रूर करें अगर आपको लगे कि भाई आपकी तरफ से ऐसी एनर्जीज़ हैं। और फिर से देखिए अगर लोगों की तरफ से ऐसी एनर्जीज़ हैं तो आप थोड़े से कॉशियस रहें, थोड़े से आप कॉन्शियस रहें। एंड नीचे देखिए यहाँ पे पेशेंस का कार्ड कहता है कि या तो आपको जो भी आपके प्रोफेशनल फ्रंट में हो रहा है उसी के लिए इस वीक थोड़ा सा सब्र, थोड़ी सी पेशेंस रखने की ज़रूरत है, या फिर कुछ लोगों के लिए ये कार्ड हो सकता है कि गाइडेंस दे रहा हो कि इस वीक आप बहुत इम्पल्सिव ना हो, बहुत जल्दबाजी किसी भी चीज़ के लिए ना करें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं king of swords and new vision. और देखिए ये कार्ड्स कहते हैं कि इस वीक अपने पर्सनल फ्रंट में आप अपने माइंड की ज़्यादा सुन रहे हैं। हो सकता है कि पीछे आपने बहुत दिल से काम लिया, बहुत दिल से चीज़ों को करा और आप थोड़े से या फिर काफ़ी परेशान हुए और इस वीक आपको ऐसा लग रहा है कि बस बहुत हो गया इमोशनल होना, बहुत हो गया सेंटिमेंटल होना, अब आप और ज़्यादा चीज़ों को लेकर इमोशनल या फिर से मैं कहूँगी सेंटिमेंटल नहीं होना चाहते हैं। एक डिटैचमेंट या तो आ रही है या फिर आप लाना चाह रहे हैं। पीछे जो भी चीज़ें आपको कंफ्यूज कर रही थी उसी से ही रिलेटेड बहुत एक क्लैरिटी आ रही है या फिर आप लाना चाह रहे हैं और बहुत ज़्यादा स्ट्रेट फॉरवर्ड होके आप चीज़ों को डील कर रहे हैं। तो देखिए ओवरऑल ही इस वीक कहीं इमोशंस, फीलिंग्स मिसिंग रहती हुई दिख रही हैं, कहीं आप अगेन मैं कहूँगी लॉजिकली ज़्यादा चीज़ों को डील कर रहे हैं, आप माइंड से ज़्यादा चल रहे हैं। क्योंकि देखिए यहाँ पे किंग ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है, तो कुछ लोगों के लिए ये भी हो सकता है किसी एक मेल फिगर की तरफ से काफ़ी एक सपोर्टिव एनर्जीज़ हैं जिनकी किंग ऑफ सोर्ड्स वाला you know एक एटीट्यूड है या फिर किंग ऑफ सोर्ड्स वाले कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जो कि मैंने अभी बताया आपको। बहुत ही एक माइंड से काम लेना, बहुत ही क्लैरिटी रखते हुए हर चीज़ को डील करना।
और देखिए यहाँ पे न्यू विजन का भी कार्ड कहीं सिमिलर सी एनर्जीज़ की बात करता है कि एक तरीके से हो सकता है कि आप चीज़ों को डील कर रहे थे और आपको रिजल्ट नहीं मिल रहा था, तो इस वीक आपको ऐसा लग रहा है कि भाई थोड़ा सा नज़रिया बदल के देखते हैं, थोड़ा सा चीज़ों को डील करने का परसेप्शन बदल के देखते हैं, नए तरीके से नए अंदाज से कुछ चीज़ों को करके देखते हैं। और देखिए ये बहुत बहुत इम्पॉर्टेंट भी होता है लिब्राज, क्योंकि अगर आप एक ही तरीके से कोई काम कर रहे हैं और आपको रिजल्ट नहीं मिल रहा है तो 99% चांसेस हैं कि जो आपका तरीका है वो ठीक नहीं है। क्योंकि देखिए रिजल्ट तो मिलता ही है, हर ताले की चाबी तो होती ही है, लेकिन अगर आपके पास जो चाबी है उससे ताला नहीं खुल रहा है, इसका मतलब सिर्फ ये है कि आपके पास रॉन्ग चाबी है। तो आप सही चाबी का इंतज़ाम करेंगे तो ताला ज़रूर खुलेगा। ऐसे ही कुछ भी इशू, कुछ भी मसला अगर आप फेस कर रहे हैं या फिर कभी भी ज़िंदगी में आता है और वो ठीक नहीं हो रहा है, हल नहीं हो रहा है, तो यकीन मानिए आप उसको सही तरीके से नहीं डील कर रहे हैं, या मैं कहूँगी कि उसको डील करने का तरीका कुछ और है जो आपको पता नहीं है, या फिर आप उसको अप्लाई नहीं कर रहे हैं। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए आंसरिंग द कॉल का कार्ड है और ये कार्ड कहता है द टाइम is now. तो जो भी आप अपने प्रोफेशनल या पर्सनल फ्रंट के लिए चाह रहे हैं उसी से ही रिलेटेड ये कार्ड कहता है यही सही समय है एक्शन इनिशिएटिव्स लेने का, यही सही समय है उस डायरेक्शन में आगे बढ़ने का। तो इस वीक इस चीज़ का भी ख्याल आप ज़रूर रखें। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए नेपच्यून का कार्ड है और इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ब्लू आप लोगों के लिए इस वीक लकी रह सकते हैं। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था लिब्राज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए स्कॉर्पियोज आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं the hangman and the outsider. और देखिए द आउटसाइडर के कार्ड को अगर आप देख पा रहे हैं तो एक बच्चा दूर एक रोशनी को, एक रेनबो को देख रहा है। शायद वो वहाँ जाना चाहता है लेकिन सामने से दरवाज़ा बंद है, दरवाजे में ताला लगा हुआ है। और कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है, जहाँ पे जो भी आप करना चाह रहे हैं, जो भी आप पाना चाह रहे हैं, उसी से ही रिलेटेड छोटी मोटी अड़चने, छोटी मोटी रुकावटें रहती हुई दिख रही हैं। और देखिए ये जनरल रीडिंग होती है तो ये रुकावटें, ये अड़चने सबके लिए डिफ़र कर सकती हैं। कुछ लोगों के लिए देखिए लिटरली हो सकता है कि जो भी आप करना चाह रहे हैं उस चीज़ के और आपके बीच का दरवाज़ा बंद है, आप आगे नहीं जा पा रहे हैं, आप आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं। कुछ लोगों के लिए सिचुएशन, सर्कमस्टांसेस हो सकते हैं जिनकी वजह से छोटी मोटी रुकावटें, छोटी मोटी अड़चने हैं।
और कुछ लोगों के लिए कुछ लोग हो सकते हैं आपके प्रोफेशनल फ्रंट में या फिर देखिए आपके पर्सनल फ्रंट में, जिनकी वजह से कुछ इश्यूज, कुछ मसले हो रहे हैं और इसीलिए या फिर अदरवाइज़ भी एक स्टक एनर्जीज़ में आप अपने आप को महसूस करते हुए दिख रहे हैं, जहाँ पे आपको ऐसे लग रहा है कि आपके हाथ बंधे हुए हैं, आपके पैर बंधे हुए हैं, आप बहुत कुछ करना चाहते हैं लेकिन नहीं कर पा रहे हैं। और शायद इसीलिए या फिर अदरवाइज़ भी शायद आप चीज़ों को डील करने का अपना परसेप्शन, अपना नज़रिया बदलना चाह रहे हैं। और अगर ऐसा आप करना चाह रहे हैं स्कॉर्पियोस तो बहुत ही अच्छी बात है, क्योंकि देखिए टाइम टू टाइम हमें थोड़ा सा पॉज करके एनालाइज करना चाहिए कि जो भी हम कर रहे हैं उससे हमें रिज़ल्ट मिल रहा है या नहीं मिल रहा है। और स्पेशली देखिए अगेन अगर रिज़ल्ट नहीं मिल रहा है तो थोड़ा सा डिफरेंट तरीके से चीज़ों को हमें डील करना चाहिए, थोड़ा सा अपना नज़रिया, थोड़ा सा परसेप्शन हमें ज़रूर बदलना चाहिए। और देखिए ओवरऑल के लिए देखें तो एक पैसिव सी एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं, जहाँ पे आप बहुत एक्टिवली किसी भी चीज़ में अपने आप को इन्वॉल्व नहीं कर रहे हैं, पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं। एक वेटिंग एंड अलाउइंग वाली एनर्जीज भी कुछ स्कॉर्पियोज के लिए रह सकती हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं king of wands reverse and control. और देखिए कंट्रोल का कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है कि इस वीक या तो जो भी लोग आपके आसपास हैं, आपके लव्ड वंस, आपके क्लोज वंस, वो आपको डोमिनेट करना चाह रहे हैं, आपको कंट्रोल कर रहे हैं, या फिर स्कॉर्पियोज आपकी ही ऐसी एनर्जीज़ हैं जहाँ पे आप सिचुएशंस को, लोगों को कंट्रोल, डोमिनेट करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं। और शायद इसीलिए या फिर अदरवाइज़ भी आपकी एनर्जीज़ में एक बैलेंस नहीं रहता हुआ दिख रहा है। कुछ स्कॉर्पियोज के लिए हो सकता है कि आप ओवर एक्साइटेड, ओवर एंथुजियास्टिक किसी चीज़ को लेकर हो रहे हैं, थोड़े से एग्रेसिव, थोड़े से कंट्रोलिंग हो रहे हैं, ओवर बोल्डली, ओवर करेजियसली चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि आपका एंथुजियाज्म, आपका एक्साइटमेंट लो है, आप बहुत करेजियसली, बहुत बोल्डली चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं, लेकिन ऐसा आप नहीं कर पा रहे हैं। तो सबसे पहली बात स्कॉर्पियोज मैं आपको यही कहूँगी कि बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है कि इन्हीं एनर्जीज़ में आप एक बैलेंस लेकर आएँ। और अगर देखिए आप कंट्रोलिंग और डोमिनेटिंग हो रहे हैं तो इस चीज़ को भी ज़रूर आप चेक करके करेक्ट करें, क्योंकि देखिए जब हम ऐसी एनर्जीज़ में होते हैं तब कहीं एक अनरेस्ट हम अपने लिए लेकर आते हैं, हम खामखा एक परेशानी अपने लिए लेकर आते हैं। क्योंकि देखिए कुछ चीज़ों को हम कंट्रोल कर सकते हैं, कुछ को हम नहीं कर सकते हैं, हम जितनी भी कोशिश करें। इनफैक्ट देखिए मैंने एक स्ट्रेस की डेफिनेशन बनाई है, stress is when we try to change and control things that we can't.
तो देखिए, अगर आपको भी लगे कि आपकी ऐसी एनर्जीज़ हैं जहाँ पे आप उन्हीं चीज़ों को चेंज करना चाह रहे हैं जिनको आप नहीं चेंज कर सकते हैं, तो ज़रूर एक एक्सेप्टेंस मोड में आएँ, ज़रूर एक सरेंडर मोड में आएँ, क्योंकि देखिए ऐसे ही एक पीस हम अपने लिए ला पाते हैं और ऐसे ही कहीं देखिए जो हम पाना चाहते हैं उसको पा भी पाते हैं। जब हम कंट्रोलिंग होते हैं तो हम चीज़ों को तो नहीं पा पाते हैं, लेकिन खुद को हम ज़रूर बहुत परेशान कर लेते हैं। और अगर देखिए लोग बहुत कंट्रोलिंग डोमिनेटिंग हो रहे हैं तो यकीन मानिए आपने ही उनको अलाउ किया है, क्योंकि पहली बारी ही आप उनको ये कन्वे कर देते कि भाई आप ये चीज़ को नहीं टॉलरेट करेंगे, तो नेक्स्ट टाइम वो कभी भी आपको कंट्रोल या डोमिनेट करने की कोशिश नहीं करते। तो इस चीज़ का भी ख्याल रखें। और देखिए यही चीज़ों को आपने चेक करके करेक्ट किया तो इस वीक की एनर्जीज़ को भी आप बेटर कर पाएंगे। एंड गाइडेंस है आप लोगों के लिए कार्ड है फाइंडिंग सैंचुरी, और ये कार्ड कहता है opening to your spiritual source. तो देखिए बहुत ही क्लियर मैसेज है कि इस वीक आप ज़रूर अपने आप को स्पिरिचुअल एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व करें, पार्टिसिपेट करें। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए सिक्स्थ हाउस का कार्ड है और इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकते हैं। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था स्कॉर्पियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।